Hello welcome to Adda247। तो बच्चों कैसे हैं आप लोग? मैं आ चुकी हूँ आपके सामने आपकी होस्ट एंड दोस्त अश्मिता। computer की एक बेहतरीन सी सीरीज जैसा आपको पता है मेरी चल रही है पाँच से दस मिनट की, जिसमें मैं पूरा computer आपको रिवीजन करवा रही हूँ एक अच्छे तरीके से, एक बेहतरीन तरीके से। तो बच्चों आप लोग मेरे साथ बने रहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप नहीं पढ़ पा रहे हो, तो ये मेरी रिवीजन वाली पाँच से दस मिनट की वीडियो देख लीजिए, इसमें आपके सारे कॉन्सेप्ट क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। तो बच्चों टेंशन वाली बात नहीं है। आइए आज हम चलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, वो है हमारा एमएस ऑफिस पावर पॉइंट। तो बच्चों जैसे कि कल मैंने आपको कराया था एमएस वर्ड, ठीक है, तो वो मैंने इंप्लीमेंट करके बताया था। सिमिलरली आज भी मैं आपको एमएस पावर पॉइंट क्या करूंगी, इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगी, ठीक है बच्चों। तो इसके बाद हम इसके क्या करेंगे, शॉर्टकट की पढ़ेंगे। सबसे पहले एमएस पावर पॉइंट होता क्या है, एक झलक उस पर मार लेते हैं पहले कि एमएस पावर पॉइंट क्या होता है। हमारा बहुत पावरफुल सॉफ्टवेयर होता है जिसमें हम क्या करते हैं, अपनी प्रेजेंटेशन बनाने बनाते हैं, जिसमें हम ऑर्गेनाइजेशन में या कोई स्कूल कॉलेजेस में हमें कोई प्रेजेंटेशन देनी होती है तो बच्चों हम क्या करते हैं, एमएस ऑफिस पे, एमएस पावर पॉइंट में बनाते हैं। एमएस पावर ऑफिस का ही एक पार्ट होता है एमएस पावर पॉइंट, उसी में हम बनाते हैं और बहुत सारी चीज़ों का यूज़ करके एक प्रोफेशनल लुक बनाते हैं जो हम आपके सामने देते हैं। जब इसका खोलते हैं ना, ओपन करते हैं, तो इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। चलिए अब क्या होता है ना मेरे प्यारे बच्चों, अब मैं क्या कर रही हूँ ना, अब मैं आपको इसको, अब देखिए मैं इसको फटाफट से आपको, आपको क्या करती हूँ, ओपन करके दिखाती हूँ। देखिए आप देखो यहाँ से मैंने ये क्या क्या आपका टास्क बार है, यहाँ पे आपका मेन्यू आपको दिख रहा है। यहाँ पे मैं इसको क्या करती हूँ, सर्च करती हूँ। यहाँ पे मैं सर्च करती हूँ पीपीटी। अब माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट आपके सामने ओपन होके आ गया है। देखिए दोबारा ओपन करना पड़ेगा क्योंकि मेरी ऑलरेडी एक पीपीटी ओपन है। रुकिए बच्चों, इसको कर देते हैं बंद। अब देखते हैं, देखिए अब ये हो गई आपकी ओपन, है ना। अब बच्चों ये क्या हुआ, ये आपका जिस तरीके से ओपन होता है ना, तो सबसे पहले हमको इसमें से क्या चाहिए होता है, एक बढ़िया सा ब्लैंक को हम ओपन करते हैं, ठीक है। ब्लैंक को क्या कर देते हैं, ओपन। अब इसको कर लेते हैं थोड़ा सा छोटा सा, क्योंकि हम्म, देखिए अब इसको हम ले लेते हैं यहाँ पे। अब देखिए बच्चों, अब देखिए बच्चों, यहाँ पे मैंने आपको बताया, यहाँ पे जो ऊपर जो ऑप्शन दे रखे हैं आपके, वो क्या है, क्विक एक्शन वाले हैं, ठीक है, क्या है, क्विक एक्शन वाले। अब देखो यहाँ से हमारी क्या है, जो फाइल में हमने ले लिया, जो भी हमें ओपन करना था वो क्या किया बच्चों, हमने ओपन कर लिया। अब इसमें देखिए बच्चों कि सबसे पहले हमारी क्या क्या चीजें आती हैं इसमें, हमारी चीज आती है home, insert, design, transition, animation, slide show, review और व्यू, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। अब हमें क्या करना है कि हमने लिया, सबसे पहले हम होम पे गए, कट कॉपी पेस्ट का ऑप्शन आ रहा है, अभी इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि अभी हमारे पास कुछ नहीं है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, न्यू स्लाइड पर क्लिक करेंगे तो बच्चों इस तरीके से पूरी स्लाइड का सिनेरियो आ गया कि आपको क्या क्या स्लाइड चाहिए, टाइटल वाला चाहिए, ठीक है, टाइटल कंटेंट डालना है, सेक्शन हेडर डालना है, तो कंपैरिजन करना है, दो कंटेंट डालना है, एक इधर भी डालना है, एक इधर भी डालना है ना, टाइटल में चाहिए और ये चाहिए हमें ब्लैंक चाहिए, है ना, तो हम क्या करेंगे, टाइटल वाले पे क्लिक करेंगे तो हमारी इस तरीके से क्या हो जाएगी बच्चों, स्लाइड ओपन हो जाएगी। अब इसके बाद हमें और भी स्लाइड चाहिए तो इस तरीके से हम कर देंगे कंट्रोल सी और कंट्रोल we, क्योंकि कॉपी हो जाएगी और वहीं क्या हो जाएगा पेस्ट, ठीक है। तो ये सब चीजें बच्चों आ जाएंगी इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, अब ये देखिए यहाँ मैंने क्या किया है, क्लिक किया। अब यहाँ पे मुझे ये क्या है बच्चों, बी आई यू मैंने आपको बताया, बोल्ड में चाहिए, टैलिक में चाहिए या आपको अंडरलाइन में चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे जो एक ऑप्शन है, यहाँ पे हमने लिखा computer, क्या किया, computer. अब हमें चाहिए, अब हम इसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे यहाँ से पहले, यहाँ पे पूरा सेलेक्ट किया। अब हमने यहाँ से क्या किया, बोल्ड पे क्लिक कर दिया तो ये बोल्ड में आ गया। हमने इसे इटैलिक में कर दिया तो ये इटैलिक में भी आ गया, अंडरलाइन कर दिया तो अंडरलाइन में आ गया। एक एस करके नया आ गया है स्टाइल वाला ऑप्शन, तो वो भी हमने कर दिया तो स्टाइल भी बन गई। अब इसको हमने क्या किया, साइज में बड़ा कर दिया। अब हमने सोचा इसको 80 कर दें, साइज भी बड़ा हो गया। अब हमें क्या करना है, इसकी लैंग्वेज भी अलग चाहिए, हमें इस तरीके का चाहिए computer लिखा हुआ, तो इस तरीके का computer आ गया। दो मिनट, ठीक है, ये सब चीजें बच्चों इसमें हो जाएगी। अब हमें क्या चाहिए, इस तरीके के नंबर चाहिए कि हमें पॉइंट में चाहिए कुछ भी चीज, तो यह पॉइंट में आ जाएगी, ठीक है। अब हमें वन चाहिए, वन टू थ्री, तो वन टू थ्री करके आ जाएगी। अब यहाँ पे लेफ्ट अलाइनमेंट, राइट अलाइनमेंट या यहाँ पे चाहिए इधर करके, तो इस तरीके से आपकी चीजें हो जाएंगी। अब आती है शेप की। अब बच्चों मुझे ये शेप चाहिए, इस तरीके से मुझे शेप चाहिए और इसमें मुझे लिखना है, इसमें मुझे क्या लिखना है, अब मुझे इसमें लिखना है computer. अब मुझे इसमें चाहिए कलर ब्लैक, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखूंगी शेप में लिखूंगी computer, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा आपका computer. तो इस तरीके से आपकी चीजें हो जाती है, शेप भी बन के आ जाती है वो चीज आपको। अब यहाँ पे कोई चीज फाइंड करनी है पूरी आपको स्लाइड में तो फाइंड भी हो जाएगी, रिप्लेस करनी है तो वो चीज रिप्लेस हो जाएगी। अब बात करते हैं इंसर्ट की बच्चों। इंसर्ट में देखो कोई भी आपको टेबल चाहिए तो वो हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। पिक्चर चाहिए या शॉर्ट आपको चाहिए या फोटो चाहिए, कोई भी आपको फोटो लगाना होगा तो इंटरनेट से अगर आपने डाउनलोड किया होगा वो फोटो भी क्या हो जाएगा आपका यहीं पे पेस्ट हो जाएगा। इस स्लाइड में चाहिए या इस स्लाइड में चाहिए वो भी आपका पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। शेपर चाहिए या कुछ भी आपको चाहिए, हाइपरलिंक करवाना है, ठीक है, कोई भी हाइपरलिंक आपको कोई भी इंटरनेट का कोई भी लिंक अगर आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है तो वो भी चीज़ आपकी यहीं पे हो जाएगी। अब बच्चों क्या होता है, टेक्स्ट में फोड, हेडर फोल्डर वाला भी ऑप्शन आ जाएगा, वो भी आप करके देख लीजिए कि कहाँ कहाँ लगाना है कहाँ कहाँ नहीं, ये आप देख लेना। ऑडियो वीडियो जो भी आपको चाहिए वो सब चीज़ें आपकी क्या हो जाएंगी, यहाँ पे लग जाएंगी एज अ इसमें। आप डिजाइन की बात करते हैं तो ये देखो बैकग्राउंड इस तरीके का आ गया, तो इस तरीके से हमारा क्या हो गया, बैकग्राउंड आ गया, ठीक है। या फिर हमें नहीं चाहिए इस तरीके का तो और भी तरीके का चाहिए वो भी आ जाएगा। अब देखो ट्रांजिशन में हमको क्या है, कोई भी चीज़ हमने यहाँ लिखी तो हमने इसको क्लिक किया कि हमारा ये ट्रांजिशन इस तरीके से आना चाहिए वाइप में, तो इस तरीके से आ गया, ठीक है। इफेक्ट ऑप्शन और भी है तो देख लेना। एनिमेशन में बच्चों क्या होता है, एनिमेशन करना है हमें, इसका एनिमेशन करना है तो मैंने स्वैप वाला डाल दिया तो इस तरीके से एनिमेशन आ गया। तो और भी एनिमेशन हमको ऐड करने हैं ना, वो सब चीज़ें इसमें आ जाएंगी। अब आती है स्लाइड शो की बात। स्लाइड शो करनी है तो आप ये देख लेना, इतने सारे ऑप्शन है, किस तरीके से करनी है, फ्रॉम आपको करंट वाला स्लाइड करनी है या बिगनिंग से करनी है, ठीक है। हाइड करना है स्लाइड को वो भी, ठीक है। रिव्यू वाले में क्या होगा, स्पेलिंग चेक करनी है आपकी, रिसर्च करनी है या कोई भी स्लाइड शो करनी है तो वो इसमें आ जाएगी। अब व्यू में देखेंगे बच्चों, व्यू में आपको देखिए ये सब क्या आपके क्या है, लेआउट आ रहे हैं, तो आपको किस तरीके से ओपन करनी है स्लाइड, इस तरीके से ओपन करनी है, है ना, तो इस तरीके से आ जाएगी। इस तरीके से ओपन करनी है तो इस तरीके से आ जाएगी वन बाई वन, ठीक है। आपको कलर चेंज करना है, ग्रे करना है, जूम करना है आपको कोई भी चीज़, तो जूम वाला सेशन आ जाएगा, फिफ्टी पे जूम करना है, है ना, वो चीज़ आपकी आ जाएगी। तो इस तरीके से बच्चों आपका हो जाता है M S Word, M S Word, ठीक है बच्चों। तो अब आपका क्या हो जाएगा, एम एस वर्ड हो जाएगा। तो कहाँ कहाँ यूज होता है ये और देख लेते हैं एक बार, एम एस वर्ड को कहाँ कहाँ यूज होता है। तो यूज क्या होता है, एजुकेशन में होता है, मार्केटिंग में होता है, बिजनेस में होता है, और क्रिएटिंग रिज्यूम में होता है, और आपकी जितनी भी ग्रोथ होती है यहाँ सब में आपका क्या होता है, M S, M S PowerPoint आपका होता है वहाँ पे यूज। तो बच्चों इस तरीके से जो आपकी शॉर्टकट्स की है, आप मेरे क्लास में जाके ग्यारह बजे वाले में पावर पॉइंट देख लीजिएगा, वहाँ पे मैंने शॉर्टकट की कराई है, तो एक बार आप वहाँ विजिट कर लीजिएगा। अब एम एस एक्सेस की बात करते हैं तो बच्चों एम एस एक्सेस में सिर्फ क्या होता है, ये एक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के लिए होता है। यहाँ पे क्या करते हैं हम, जो भी डेटा होता है ना उसको क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। स्कूल का हुआ तो स्कूल में आपने ड्रेस ली, है ना, ड्रेस ली आपने, किताबें ली, बुक्स ली, तो ये सब चीज़ें क्या आ जाती है, एक डेटाबेस में आ जाती है, एक रिकॉर्ड बन के स्टोर हो जाती है। तो मेनली इसका एक्सटेंशन था पहले, पहले के टाइम पे डॉट एम बी डी, ठीक है, दो हज़ार सात में, लेकिन उसके साथ के बाद जो है आपका एक्सटेंशन ये हो गया है dot A double C D B. तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा बिल्कुल, ठीक है। इस तरीके से बच्चों मेरी और भी वीडियोस को देखने के लिए आप, ये हमारा जो नया बैच है ना बच्चों, ये नया बैच आया है प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ, तो बच्चों एक बार इसको विजिट कर लीजिएगा। अभी आपकी ज़्यादा पढ़ाई नहीं हुई है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आप यहाँ पे जाके विजिट कर सकते हैं। और मेरा जो कोड है, मेरा जो कोड है अस्मी एट्टी, मेरा जो कोड है बच्चों अस्मी एट्टी का, तो वो आप क्या करेंगे, लगा लेंगे, क्योंकि बच्चों आसमान में उड़ना है तो अस्मी एट्टी कोड आपको लगाना ही होगा। तो बच्चों इस तरीके से बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.